हलो आप आप नमस्कार स्वागत करता हूँ आप सभी का एक बार फिर से आपके अपने यूटूब चैनल एक्जाम अकेडमी पर जहाँ पर आप सभी को भारत के डिफरेंड डिफरेंड यूनिवर्सटी से अल हुए teaching and non-teaching post पर जो भी requirement रहता है उसका information हम आप लोगों तक पहुचाने का प्यास करते हैं तो guys आज हम जिस यूनिवर्सटी के उपर बात करने वाले हैं वो केंदरी कृषी विश्विद्याले के उपर हम इस वीडियो के उपर discuss करेंगे यहाँ पर एक advertisement release किया गया है जिसमें इन्होंने young professional one and young professional two के लिए एक post release किया हुआ है जिसमें यहाँ पर आप लोगों का walk in interview के माध्यम से guest faculties पर यहाँ पर requirement मांगे जा रहे हैं मैं आप सभी को बता दू कि भारत के बिभिन युनिवर्सटियों से project assistant teaching and non teaching post के साथ project assistance associate research research assistance से related कई vacancy ऐसी भी आती है जो की contractual basis post होता है जिसमें आप लोगों को six month, twelve month या फिर two years तक के यहाँ पर job available रहते हैं जिसमें आप लोगों को एक topic दिया जाता है जिसके उपर आपको data collection करना रहता है और इस काम के बदले में university के माध्यम से आप लोगों को एक salary provide कराये जाती है जितने duration के लिए आप यहाँ पर select किये जाएंगे तो इसी से related ये post है जिसमें young professional one और young professional two के लिए यहाँ पर recruitment निकल कर आया हुआ है सबसे अच्छी बात यह है कि इस farm को BSC, AG और BSC honors के जो candidate है वो farm apply कर सकते हैं इसमें किसी तरीके का net या PhD जैसी कोई भी qualification mention नहीं किया गया है तो अगर आप यहाँ पर young professional one के लिए farm apply करते हैं तो एक post पर यहाँ पर recommend मांगे गए हैं जिसमें qualification जो रखा गया है वो BSC, AG और BSC honors का qualification रखा गया है और यहाँ पर जो आप लोगों को वर्ग करने के लिए जो salary provide कराए जाएगी 25,000 रुपार पर month की salary आप लोगों को provide कराए जाएगी नेम आपदा जो project है जिस project पर आपको काम करना है उसके बारे में भी यहाँ पर information mention है और वहीं अगर आप young professional two के लिए farm apply करते हैं तो यहाँ पर भी एक post पर recommend मांगे जा रहे हैं लेकिन यहाँ पर जो qualification मांगे गए हैं उसमें MSC AG और MSC honors मांगे गए हैं और जो salary यहाँ पर आप लोगों को provide कराए जा रही है वो 35,000 रुपे पर month की salary यहाँ पर आप लोगों को मिलने वाली है इस farm को fill up करने के लिए जो terms and condition मिंसंग किये गए हैं उसमें आप लोगों का जो age है वो 21 साल से लेकर 45 साल के बीच में होना जरूरी है जिस पक्त आप interview दे रहे हो जो position यहाँ पर है temporary post है जिसमें आप लोगों को contractual basis पर यहाँ पर select किया जाएगा जो duration है यहाँ पर six month के लिए आप लोगों को यहाँ पर appoint किया जाएगा लेकिन इसे बढ़ाया भी जा सकता है university या फरीन sponsor के माध्यम से इसे घटाया भी जा सकता है duration को यहाँ पर जो notification release किया गया है वो 8 जनवरी 2024 को release किया गया है और इस farm को fill up करने का जो last date रखा गया है वो 23 जनवरी 2024 का date रखा गया है 23 जनवरी से पहले आप लोगों को इस farm को fill up कर लेना है और farm को apply करने के लिए आप लोगों को एक bio data बनाना है जिसमें अपना educational qualification अपना self जो information है उसे mention करना है साथ इसा जो आप लोगों का qualification है इन सभी चीजौत के इसमें mention कर देना है और उसमें जो आप लोगों का documents है उसका self अंटेश्टेट करके आप लोगों को जो को यहाँ पर submit कर देना है साथ ही साथ जब आप interview देने जाएंगे तो आप लोग अपना जो भी documents है उसको एक photocopy और एक original दोनों लिखे जाना है अपने interview में तो interviews related information आप लोगों को इस notification में देखने को मिल जाएगा तो इस तरीके के और भी information आप लोगों तक पहुचाने का प्रयास करते रहते हैं तो मिलते हैं एक नए वीडियो में नए information के साथ तब तक के लिए thank you so much